हलो एब्रीवन पढ़ रहे थे हम सेल साइकिल और सेल डिविशन माइटोसीस हम पढ़ रहे थे आज हमको माइटोसीस की फोर स्टेजेस पढ़नी थी कि प्रोफेस मेटाफेस एनाफेस और टीलोफेस क्या होता है स्टार्ट करते हैं आपको डायग्राम भी हां बहुत क्लियर दे रहे होंगे पहला डायग्राम दिखाया है अरली प्रोफेस का लेट प्रोफेस का फिर मेटाफेस का दिखाया है आपको डायग्राम देखो क्या है पहले बात करते हैं हम प्रोफेस की क्या होती है प्रोफेस देखो जो आपको पहले दिखा रहा है वो एक सेल का डायग् तिर स्याग् صिर्ड है वे व् myster नेटवर यह दिख रही है और यह दिक्या देखते हैं दिर्धा에서 आप देखते हैं प्रोफेश जो टी है वह फस्ट assess रूती है कहलियो नेसिस की जो इंटरफेश के बाद ऑद आती है अब प्रोफेश जो रूता है उसका अब वो ऑपोजिट पोल्स के ऊपर जाने लगते हैं, सेल के हैं, जैसे यहां दिखाइग दे रहे हैं, ये रेट कलर के, यह opposite pole पर आने लगते हैं जो chromatin material condensed होता है उसकी वज़े से क्या होता है एक compact mitotic chromosomes की formation वहाँ पर होने लगती है आप देख रहे होंगे यह thread जो है यह condensed होकर इस form में आ रहे हैं तो इनके condensed होने से क्या बनने लगते हैं वहाँ पर mitotic chromosomes बनने लगते हैं हर एक chromosome जो होता है वो two chromatids का बना होता है जो की centromere से held रहते हैं दिखाई दे रहे होंगे आपको यहाँ पर double lines यहाँ पर भी double lines है देखो और यह बीच में क्या दिखाई दे रहा है यह goal जो होता है वो centromere तो एक chromosome क्या होता है दो chromatids का बना है और किसके जरीए बना है centromere के जरीए बना है इसके बाद जैसे जैसे प्रोफेस का end आने लगता है वैसे वैसे mitotic spindle fibers की भी formation होने लगती है यह देखो आप देख रहे हैं यह centriol, centriol से यह fibers निकल रहे हैं तो इनकी भी formation क्या होने लगती है जैसे जैसे प्रोफेस खतम होती है इनकी formation शुरू हो जाती है और जैसे जैसे प्रोफेस खतम होती है वैसे वैसे nuclear membrane, nucleolus वो completely disintegrate हो जाते हैं Golgi complex, endoplasmic reticulum वगएरा सब disappear हो जाते हैं तो यह किस में होता है प्रोफेस के अंदर मतलब प्रोफेस में क्या हुआ कि nuclear membrane, nucleolus जित्ते भी cell organelles से सब तो disappear हो गए लेकिन chromatin network क्या हो गया condensed हो गया और वो chromosome की form में आने लग गया और वहाँ पर centriose भी opposite ball पर पहुँच गए और spindle fiber की formation स्टार्ट हो गई यह काम होता है प्रोफेस के अंदर अब second phase आती है metaphase metaphase में क्या होता है देखो कि जो chromosome का condensation होता है वो metaphase के दुरान complete हो जाता है और metaphase के अंदर chromosomes जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा thickest और shortest होते हैं सबसे ज़्यादा मोटे और ऐसे छोटे लिखाई देते हैं मतलब यह metaphase ही ऐसी stage होती है ऐसा कहा जाता है कि अगर हमें chromosome को देखना हो तो सिर्फ हम उसको metaphase stage के दुरान ही देख सकते हैं क्योंकि इसी stage के दुरान क्या होते हैं वो thickest और shortest होते हैं यह spindle fibers देखो आपको दिखाई दे रहे होंगे इनकी formation भी क्या हो चुकी होती है complete हो चुकी होती है और आपने पढ़ा था कि यह chromatid centromere से held होते हैं और centromere के दोनों तरफ एक disc like structure होता है जिसको हम kineto course कहते हैं तो यह kineto course भी कहां present हो जाते हैं centromere की surface पर आ जाते हैं और spindle fiber से attached होने के नहीं में एक site provide करने लगते हैं और यह move करने लगते हैं यह center में metaphase stage के में यह क्या होते हैं बिल्कुल center में आने लगते हैं आप देख रहे होंगे पहले यह उपर नीचे थे सारे chromosomes लेकिन क्या हो गए spindle fiber से यह carneto course थे यह सब attached होने लग गए और इस तरह से attached होकर क्या हो गए यह center के अंदर arrange हो गए मतलब इन्होंने एक metaphase plane के उपर क्या हो गए यह aligned हो गए इसके उपर आकर क्या हो गए बिल्कुल जम गए हैं यह plane of alignment बना ली इन्होंने अब जो chromosome होते हैं वो कहां आ गए हैं इस तरह से equator पर आ गए और हर क्रोमोसोम की एक क्रोमेटीट क्या है जो काइनेटो कोर से attached थी वो एक पोल के माइक्रोट्यूब्यूस जो होते हैं उस spindle fibers के उस पर आकर क्या हो गए अटेज्ट हो गए और उसकी sister क्रोमेटीट क्या हो गई ही दूसरे Kainato Cork की bateris Loras के माय क्रोट्यूब्यूब्यूस से ौपोजिट पडों पर हो गई देखो यह एक तरह investir यह एक इससे ओगई यह एक इससे हो गई एक इससे Commerce ही पर के- अब मेटा फेज़ के बाह्त में क्या होता था है कि नेक्स अथा है एनाफिसट के अनर देखो क्या होता है कि जो स्पिन्दर हो चुन चाते हैं और कुलह न direction już उसके पास है का sort of acem fba हो नग जए अप अप इसको डॉटर क्रोमोस ondan था लुटर अपर होते हैं और टॉटर क्रोमोसोम यह झो होते हैं कि अपोसald मारिग्रेट करने लग जाते हैं और इस मुवमेंट के दौरान centromere जो होता है हर एक क्रोमोसॉम का वो तो पोल की तरफ होता है और जो क्रोमोसॉम के आर्म होते हैं वो इसके पीछे की तरफ होते हैं देखो जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा ये क्या हो गए अब हाफ स्प्लिट हो गए बीच में से हाफ स् यानी कि क्या हो अनाफेस के अंदर centromere split हो गए और chromitis separate हो गए और chromitis कहां आ अब ही opposite poles पर आ गए अब क्या हो गा, next stage आती है इनकी telophase telophase जो होती है, वो nuclear division जो है mitoquysis का उसकी last stage है क्रोमोसोम्स क्या हो जाते है, अपने respective poles पर पहunta जाते है और spindles भी क्या हो जाते हैं, अब completely disappear हो जाते हैं, अब वापस क्या करेंगे, ये chromosome start their decondensation, फिर से ये decondensed होने लग जाएंगे, मतलब वही chromity network की form में आने लग जाएंगे, इसका मतलब क्या होंगे, ये वापस thin और long हो जाएंगे, यानि कि ये अपनी identity को खो देंगे, और वाप होने लगेगा, तब nuclear membrane भी reappear होने लगेगी, ग्रोमोसॉम के cluster के चारो तरफ, नुक्लियो लस्पी अपियर हो जाएंगे, गॉल्जी complex अपियर हो जाएंगे, और endoplasmik reticulum भी दुबारा से रियापियर हो जाएंगे, सारी स्तथी वैसी आती जाएंगी, जैसे की शुरू आ अब यहां कर क्या हो गए यह वापस से अपनी आइडेंटिटी को खो दिया इन्होंने, तो कैसे बन गए वापस से थिन और लॉंग बन गए इन्होंने क्रोमेटीन reticulum की formation शुरू कर दी, इनके चारो तरफ क्या बनने लग गई, नुक्लियर मेंब्रेन बनने लग गई, व अब यह जब इवेंट कंप्लीट हो जाते हैं, तब सेकिंड इवेंट शुरू होगा, साइटो काइनेसिस, साइटो काइनेसिस क्या है, एक ऐसा प्रोसेस है, अब साइटो प्लास्म का डिवीशन होगा, इससे की सेल क्या हो जाएगी, टू डॉटर सेल के अंदर तरीके से होता है, पहले देखते हैं, अनिमल सेल में कैसे होता है, एक अनिमल सेल के अंदर क्या होता है, कि सेल मेंबरेन के अंदर एक फरो अपियर होने लगता है, जो शुरूआत हो जाती है, जिसकी लेट एनाफेस और अरली टिलो फेस के दोरानी, धीरे धीरे ये फरो ड B K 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 E K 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 इस cell membrane में देखो यह एक फरो बनने लग गया, अब यह धीरे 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 इधर अंदर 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 बढ़ता जाएगा, ऐसे ऐसे अंदर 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 बढ़ता जाएगा, और एंड में क्या हो जाएगा, यह कंप्लीटी टू पार्ट में डिवाइड होकर इस तरह की तू डॉटर सेल, और क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, जब कि प्लांट सेल के अंदर क्या होता है, देखो, साइटो कायनसीज जो होता है, वो इस ऽ्टार्ट होता है जब एक एक precursor की formation होती है जिसको कि हम cell plate केते हैं Actually क्या होती है ये cell plate middle lammila ही होती है जो कि cell wall जो होती है two adjacent cells की उसके बीच के अंदर बनती है और थीरे थीरे क्या होती है ये center से lateral walls की तरफ बढ़ती है और cell को two halves में divide कर देती है और हर एक cell में क्या होता है हर एक daughter cell में daughter nucleus होता है cytokinesis के दोरान जो cell organelles होते हैं mitochondria, plastids वगिरा ये भी daughter cells के अंदर क्या होते हैं distribute हो जाते हैं और अगर karyokinesis के बाद cytokinesis नहीं हो तो फिर एक multi-nucleate condition बन जाती है इसको हम syncytium के नाम से जानते हैं तो मतलब plant cell में क्या हुआ animal cell में तो किनारों से शुरूआ तो कर सेंटर में आई जबकि plant cell में क्या हुआ पहले ही बीच में जैसे ये एक cell plate बन गई और ये फिर क्या हुई इन किनारों की तरफ lateral was की तरफ बढ़ी और इस तरह से इनोंने इस cell को two parts में divide किया वहाँ पर laterally शुरू होकर center में आई यहाँ पर center से शुरू होकर laterally चली गई और two parts में क्या हो गई cell बट गई तो इस तरह से एक cell से end में क्या बन गई two daughter cells की formation हो गई इस process को हम क्या कहते हैं mitosis कहते है अब mitosis की significance क्या होती है क्या फाइड नहीं रेखो इसके कि multicellular organism जो होते हैं उनके अंदर body growth जो होती है वो mitotic division of cell के ज़िए ही होती है जानते हैं तो आप cell का जब increment होता है gyagote a single cell होती है लेकिन जब उसके अंदर mitotic division होते हैं तो cell के अंदर number बढ़ने लगते हैं और पूरा gyagote जो होता है एक fetus के अंदर धीरे convert होने लगता है नेक्स्ट जो replacement होता है worn out tissues का, cells का ऐसे blood cell हो, skin cell हो या तो injured tissues जो होते हैं उनकी repairment जो होती है वो सब भी किसके ज़री होती है mitosis के ज़री होती है unicellular organism जो होते हैं उनके अंदर mitosis a sexual reproduction के अंदर भी involved होता है और plants जो होते हैं उनके अंदर vegetative propagation जो होता है उसके अंदर केवल mitotic divisions ही involved होते हैं और generally identical individuals की formation होती है और जो uncontrolled cell divisions होते हैं कुछ tissues और organs के अंदर जिससे की tumours की formation होती है वो भी mitosis के ज़री ही होती है तो यह five importance थी mitosis की तो यह complete हुआ आपका cell division cell cycle हम पढ़ रहे हैं उसमें mitosis complete के mitosis क्या होता है mitosis equational division होते है जहां number of chromosome सेम रहते हैं लेकिन number of daughter cells increase होती है उसके अंदर karyokinesis cytokinesis देखा karyokinesis था nucleus का division cytokinesis होता है cytoplasm का division karyokinesis के अंदर 4 stages पढ़ी metaphase prophase, metaphase, enaphase telophase उसके बाद cytokinesis जो animal और plant cell में अलगा लग था और significance of mitosis आज इतना हो गया अब next class में हम meiosis पढ़ेंगे